बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। इस लेक्चर में मैं आपको बताने वाला हूँ कि Python क्यों यूज़ करना है और Python क्यों इतना पॉपुलर हो गया। ये वो क्वेश्चन है जो बहुत ज़्यादा लोग एक दूसरे से पूछते हैं कि यार Python सीखूं कि आर सीखूं या फ़लाँ लैंग्वेज सीखूं या एसक्यूएल सीखूं या क्या सीखूं। भाई अगर आप Python सीखना चाहते हैं, this is the platform, and Python क्यों सीखना है, क्यों पॉपुलर है, दिस इज़ द लेक्चर। इंशाल्लाह मैं अभी आपको कायल करके छोड़ूंगा कि Python आपको सीखना क्यों ज़रूरी है। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Python क्या है और क्यों पॉपुलर है। मैंने बड़े लिटरल एग्जाम्पल यहाँ पे दिया कि Python सांप का भी नाम है, लेकिन हम उस Python की बात नहीं कर रहे, ठीक है। वो जो डिस्कवरी चैनल पे या नेशनल ज्योग्राफिक पे नहीं आता था, एक Python पूरे के पूरा जानवर निकल गया, something like that, this is not that one. Python ये वाला है, ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ठीक है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज देखते ही सुनते ही हमारे दिमाग में कुछ इस तरीके से टर्मिनल आ जाता है, ठीक है, इसको टर्मिनल बोला जाता है। लेकिन Python के बारे में हम कैसे जान सकते हैं कि Python है क्या और Python हमें किन चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन देता है। तो Python एक high level interpreted programming language है, नोन फॉर इट्स रीडेबिलिटी, ठीक है, सिंप्लिसिटी और रीडेबिलिटी, यानी कि एक आम बंदा भी कोड देख के समझ भी जाए और इसको लिखना भी शुरू कर दे। ऑन दी अदर साइड, ये जो Python बना था ये गुइडो वॉन रुजम या गुजोम इसको बोला जाता है, ये डच थे, डच हैं, थे नहीं, एंड फर्स्ट रिलीज्ड इन 1991, ठीक है, 1991 में इन्होंने Python की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लिखी और उसे रिलीज़ किया था। अब ये समझना इस वजह से ज़रूरी है क्योंकि हम में काफ़ी लोग ऐसे हैं जिन्हें हिस्ट्री का शौक़ नहीं है, लेकिन जब वो बड़ी बड़ी पोजीशंस पे अप्लाई करते हैं उन्हें नहीं पता लगता कि इस क्वेश्चन का हमने आंसर कैसे देना है। सो इफ़ यू नो कि कौन, कौन था फाउंडर ऑफ Python या जिसने Python लिखी थी, so you will actually answer those question very easily, ठीक हो गया। अब इनका नाम क्या है, गुइडो वॉन रोजोम भी कह सकते हैं आप, कुछ भी, खोजोम भी कह सकते हैं, गुइडो भी कह सकते हैं। 1991 में ये एक बंदा है, एंड बिलीव मी, अगर आप इनको यूट्यूब पे देखेंगे यू विल अंडरस्टैंड कि इन्होंने Python क्यों बनाई थी, किस वजह से बनाई थी, और उसकी एक वीडियो का लिंक भी मैं आपके साथ आज शेयर करने वाला हूँ। Actually Python emphasizes code readability with its use of significant white space, ठीक है, allowing developers to express concepts with fewer lines of code compared to C plus plus, C sharp, Java या some other language. इतनी ज़्यादा लैंग्वेजेस थी, इस बंदे का एक फोकस था कि हर बंदा, हर इंसान कोडिंग इजीली सीख सीख सके और इसको और भी आसानी के साथ बनाया जा सके। That was, that was the main thing of actually producing Python programming language, ठीक है। और इनकी जो ये वाली वीडियो है मैं इसको चला नहीं सकता ड्यू टू कॉपीराइट्स, लेकिन आप देख सकते हैं कि अगर आप इस वीडियो पे जाएं, Guido van Rossum creator of Python का इंटरव्यू लिखें आप यूट्यूब के ऊपर, you will find this video. इसका लिंक मैं आपके साथ बाद में शेयर भी कर दूंगा। यू कैन अंडरस्टैंड ईजिली कि Python हमारे पास किस तरीके से आया था and why this person is so important and behind the Python, और उन्होंने क्यों बनाई थी। इनकी अपनी ज़ुबानी आप सुन सकते हैं। And I have a big respect for this guy. Why? Because जिन्होंने तब इतनी आसानी पैदा की है जब चैट जीपीटी का सवाल ही पैदा नहीं होता था। सो जस्ट इमेजिन कि उस वक्त प्रोग्रामिंग लैंग्वेज किस नहज पे थी और जो लोग प्रोग्रामिंग करते थे उनको बहुत ही कोई डिफरेंट ब्रीड समझा जाता था। But nowadays you can find a lot of programmers, right. अब Python के अंदर जाने से पहले there are many other things that you should keep in mind, ठीक है। क्यों Python? Python ही क्यों? Python has become one of the most popular languages for data science and machine learning due to several key reasons. मैंने कुछ यहाँ पे लिखी हैं, ये हरफे आखिर नहीं है। There are many other things जो इंशाल्लाह आप आने वाले दिनों में 80 दिनों के अंदर अंदर इस पूरे Python ka chilla के कोर्स के अंदर आप देखने वाले हैं। This is simple and readable syntax, बहुत आसान है, ईजी है। एक्सटेंसिव लाइब्रेरीज एंड फ्रेमवर्क हैं, यानी कि लोगों ने इतने इतने बड़े बड़े फ्रेमवर्क्स और कोड्स के ट्यूटोरियल्स बना के, इसके अलावा लाइब्रेरीज बना बना के काम को और भी आसान कर दिया, ठीक है। And we will see that. Active community and support है। There are many people like हमारी भी अभी जैसे codanics की कम्युनिटी है माशाल्लाह से, और इसमें तीस हज़ार प्लस वैसे लोग हैं, एक लाख सड़सठ हज़ार वैसे सब्सक्राइबर्स हैं, और हमारे डिस्कॉर्ड के अंदर हमेशा कोई सौ बंदा अवेलेबल रहता है चौबीस, चौबीस आवर ट्वेंटी फोर सेवन के लिए। So it's a big community support. Integration capabilities इसकी बड़ी हैं, यानी कि आपने एक कोड लिख के बड़े प्रोसेस में अगर इंटीग्रेट करना है चुटकियों में, बहुत आसान है। आई मीन चुटकियों का मतलब ये नहीं कि चुटकी पे जाएंगे ऑटोमेटिकली हो जाएगा, खुल जा सिम सिम टाइप, ऐसा नहीं होगा। वो एक बादशाह की, सॉरी एक जिन की एग्जांपल मैं देता हूँ, वो अलादीन के चिराग वाली। तो एक बंदे ने जिन रगड़ा ना, जिन रगड़ने के बाद उसने देखा कि अब छोटा सा जिन, आ, वो अलादीन का चिराग रगड़ा, छोटा सा जिन बाहर आ गया। कहता क्या हो गया मेरे का? कहता यार ऐसा करो, यहाँ पे ना दो गाड़ियाँ बड़ी बड़ी खड़ी कर दो, यहाँ पे एक कोठी बना दो, महल बना दो, और इतनी देगें पका दो, फलां काम कर दो, फलां काम कर दो। तो उसने ना वो कहते हैं ਚੰਗੀ ਵੱਡੀ लिस्ट बना के दे दी। तो वो आगे से कहता कहता मेरे आका ਜਿੱਡਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹੈ ਵਾਂ, मेरे को दही दुही मंगा लो, समझ रहे हैं, <laughs> एडे बड़े काम नहीं मेरे को होने। सो कहने का मकसद ये है कि आप जब Python से चुटकियों में काम करवाना चाहते हैं, you should know कि कौन से काम Python चुटकियों में करेगा। Not like that कि आप सिर्फ हुक्म करें और उधर से you know छोटा सा जिन निकला काम बड़े करवाएं। सो you should know बड़ा जिन कैसे निकालना है Python से। Python एक अलादीन का चिराग है, बात समझनी है एनोलॉजी के साथ। ये वर्सेटैलिटी है इसमें, छोटे काम भी हो सकते हैं, बड़े भी हो सकते हैं। इंटरैक्टिव कंप्यूटिंग कैपेबिलिटीज़ हैं, ठीक है। आप ग्राफ बनाएंगे उसको कंप्यूट भी कर सकते हैं, इंटरैक्टिवली देख भी सकते हैं। And there are many other things. Then you can support for big data and parallel computing. अगर आपने machine learning को, एल्गोरिथम को चलाना है, पैरेलल कंप्यूटेशन ये होती है कि एक प्रोसेस चल रहा है, दूसरा भी चल रहा है, तीसरा भी चल रहा है, चौथा भी, मतलब आप मल्टीपल कोर्स को अपने सीपीयू को यूज करके मल्टीपल काम कर सकते हैं। रैपिड प्रोटोटाइपिंग है, चुटकियों में, अब मैं कह सकता हूँ चुटकियों में, because you can use ChatGPT and you can develop a working app in a day और टू।
प्रोटोटाइपिंग और भी आसान हो गई है, बट Python के साथ पहले भी आसान थी। Community driven data science platforms and corporate support and adoption है। जितनी भी कंपनीज हैं वो Python को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रही हैं, और मैं ये दलील के साथ बात करने वाला हूँ अभी आपके सामने। क्यों? आप खुद सोचें, Google data analytics professional certificate पहले आया और उन्होंने आर को यूज़ किया था। Python इतनी कंपनीज ने यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, उन्होंने दोबारा से एक कोर्स निकाला 2022 में गालिबन, और उन्होंने उसको बोला गूगल एडवांस प्रोफेशनल सर्टिफिकेट, और उसके अंदर सिर्फ Python यूज़ की थी, और भी की थी एसक्यूएल वगैरह भी, लेकिन Python मेन लैंग्वेज थी। आईबीएम शुरू से Python पे है, and there are many other companies जो Python को प्रेफर करती हैं, खासतौर पे Amazon, Meta and some other companies as well. अब मैं आपको एक एग्जांपल यहाँ पे देता हूँ। ये ग्राफ आपके सामने है और इस ग्राफ के अंदर आप इजीली देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे डेटा है जो स्टेटिस्टिका डॉट कॉम से लिया गया डेटा, ठीक है, और ये 2020 तक का डेटा है, ठीक है, फरवरी 29 से फरवरी 2020 तक का डेटा। ये ईयरली ट्रेंड्स है, compare percentage change from February this one to this one, और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 4.1% ईयरली इंक्रीज है इनसाइड Python लैंग्वेज। क्यों ये मोस्ट पॉपुलर लैंग्वेज गिनी गई है, ठीक है, ट्यूटोरियल सर्च में, and there are many other searches. तो इसका मतलब है कि Python 2020 में अगर टॉप पे था, अगर आप आज जाके लेटेस्ट ट्रेंड निकालेंगे ना, Python को कंपेयर करेंगे सम अदर लैंग्वेजेस के साथ on Google trends, you will find Python on top. Reason behind that, हर बंदा Python सीखने के लिए चला हुआ है। अब आप में से कितने लोग हैं मुझे चैट में बताएंगे कि आपने Python के बारे में पहले कब सुना था, सबसे पहला कब आपने सुना था Python के बारे में? कोई याद हो आपको? एक साल, दो साल, तीन साल, कब सुना था Python कोई चीज़ है? कुछ लोग कह रहे हैं 2022 में, कुछ कह रहे हैं बैचलर्स में। भाई मुझे नहीं पता बैचलर्स आपने कब किया था, तो अगर ईयर लिख देंगे तो it would be nice for me. So usually 2017-18 से ऊपर हैं लोग जिन्होंने Python के बारे में सुना था, ऐसा ही है। अब ये बात मैं क्यों कर रहा हूँ? ऑफकोर्स जिन्होंने कंप्यूटर साइंस पढ़ी है उन्होंने पहले भी सुना होगा, बट यूजुअली ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन हर बंदा स्किल सीखने के पीछे चला गया था, एम आई राइट? और हो सकता है आपने तब Python का कोई कोर्स भी किया हो कहीं से। सो एट दैट पॉइंट लोग सीख ही नहीं रहे थे, उसको इंप्लीमेंट भी कर रहे थे हर फील्ड के अंदर, around 2019 to 2021, 2022 until now. And believe me, तब से अब तक Python की डिमांड और बढ़ती जा रही है, ठीक है। और एक मैं यहाँ पे आपको और ट्रेंड यहाँ पे दिखाता हूँ, यू विल सी हियर, यहाँ पे ये हमारे पास ट्रेंड है and you can actually see कि ये वाला ट्रेंड जो है हमें शो करता है। लेट मी शो यू, ये है जनाब हमारे पास स्टैक ओवरफ्लो से लिया गया डेटा। अगर आप गौर करें यहाँ पे 2012 से लेकर 2018 तक Python बहुत नीचे था यहाँ पे, एंड then suddenly boom आया यहाँ पे करके 2017 से ऑनवर्ड, जब आपने Python को सुनना स्टार्ट किया, जो भी हमारा एनालिसिस भी बता रहा है। सो, इसका मतलब है कि Python बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। और इसको गूगल ट्रेंड्स में भी हम देखेंगे and you will see the huge thing going on कि किस तरीके से Python जो है वो हमारे पास एक प्रॉपर बड़ी लैंग्वेज के तौर पे आ रहा है। मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करता हूँ और वहाँ पे जाके हम देखते हैं कि किस तरीके से Python करंटली ऊपर जा रहा है। I hope कि मेरे पास गूगल ट्रेंड जो है चल जाएगा, वरना अक्सर लाइव क्लास पढ़ाते पढ़ाते ना वो कहते हैं भैड़ी भी लग जाती है। तो अगर भैड़ी लगे तो मेरा साथ देना है, आपने ये नहीं करना हाय इनू आप नहीं आंदा, समझ रहे हैं बात को? और जैसे फुपियाँ करती होती, आह सॉरी, ऐसी बात नहीं हम करते। अच्छा, मैं यहाँ पे वर्ल्ड वाइड ट्रेंड देखूंगा, यहाँ पे टर्म लिखूंगा Python, एंटर। इसको मैं कंपेयर करता हूँ से फॉर एग्जांपल जावा से, ठीक है। अब अगर आप गौर करें यहाँ पे, आ, मैंने यहाँ पे पास्ट ट्वेल्व मंथ्स नहीं करना, मैं यहाँ पे करता हूँ 2004 से प्रेजेंट तक। यहाँ पे चेक करें, अब आपके पास दो ट्रेंड्स चल रहे हैं। हमारे पास जो जावा है वो यहाँ पे आ रहा है और Python हमारे पास ब्लू वाला है, ठीक है। अगर गौर करें जावा कितनी टॉप पे थी या नीचे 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 आती गई। ये बेसिकली ट्रेंड क्या शो कर रहा है कि कितने लोगों ने वर्ल्ड वाइड Python का कीवर्ड सर्च किया है दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार चार से अब तक, ठीक है, तकरीबन 20 साल का डेटा है। और यहाँ पे अगर आप गौर करें इस जगह पे आके एक जंक्शन लगा 2018 से ऑनवर्ड Python बढ़ना स्टार्ट हो गया एज कंपेयर टू जावा। चलें इसमें एक और कंपैरिजन में डालते हैं C plus plus, enter, let's see, ये हमारे पास एक तीसरा ट्रेंड आ गया। And now you can see कि जो सी प्लस प्लस है वो गूगल में एक ही ट्रेंड में चल रही है। वी आर नॉट सेइंग कि ये इसकी डिमांड इतनी है, मैं कह रहा हूँ कि कितने लोगों ने इसको सर्च किया, ठीक है, और वो कोई चेंज नहीं आ रही, वो चलती जा रही है। Why? Because there are many software houses जिनको सी प्लस प्लस जो है वो ज़रूरी होती है। अब यहाँ पे लिखते हैं MS Excel, let's see, और यहाँ पे आप देखेंगे ऑफ कोर्स आपके पास जो MS Excel है वो आपके पास आ रहा है। अगर हम यहाँ पे गौर करें, अगर मैं यहाँ पे कीज़ अपनी लेके आऊँ, MS Excel है आपका ग्रीन वाला, तो MS Excel बहुत नीचे है as compare to Python and other different जो हमारे पास टूल्स हैं। इसका दिखाने का मकसद ये है कि Python ऊपर जा रहा है। ऑफ कोर्स जहाँ पे चेंज नहीं आ रही सी शार्प में, that we will just remove from here and और we can edit this with Excel. हो सकता है मैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल लिखूँ या MS Excel लिखूँ, वो वाली टर्म जो है वो सही तरीके से शो ना हो। एंड यहाँ पे इस तरीके से हम तीनों का कंपैरिजन जो है वो देख सकें। ये वेब सर्चेज की बात हो रही है ऑल कैटेगरीज के अंदर, ठीक है। और अगर आप गौर करें ऑफ कोर्स हमारे पास जो एक्सेल है वो अब ऊपर जा रहा है, ठीक है। So it's just the kind of thing, Python और एक्सेल दोनों कनेक्टेड हैं। सो कहने का मकसद ये है कि Python is actually booming up a lot world wide. Web search के अलावा अगर आप यूट्यूब सर्च की बात करें, नाउ वी विल सी कि हमारे पास क्या आता है एनालिसिस। यहाँ पे अगर चेक करें हमारे पास जो है Python और एक्सेल ये दोनों जो हैं वो ऊपर जा रहे हैं, एंड कभी कभार Python नीचे आ रहा है as compare to C sharp, और कभी कभार Python ऊपर जा रहा है as compare to C sharp 2008 से ऑनवर्ड। और ऑफकोर्स ये सिर्फ और सिर्फ गूगल का डेटा है, मैं सिर्फ गूगल की बात कर रहा हूँ, एंड कंपनीज का डेटा नहीं है। कंपनीज का डेटा मैंने पहले आपको दिखा दिया था। इसी तरीके से अगर आप सर्च करेंगे ना यहाँ पे data science को, Python की बात हमने कर ली, अब data science की बात करते हैं। Data science के लिए मैं यहाँ पे एक लफ्ज़ लिखता हूँ, data scientist is the sexiest job. ये एक कॉलम था हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू के अंदर 2012 में पब्लिश हुआ था, and then they publish another column saying कि 10 साल में क्या चेंज आई। अब यहाँ पे अगर आप गौर करें, इसमें इस कॉलम में हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू के अंदर लिखा गया था data scientist the sexiest job of twenty first century, इसको कहा गया था by Thomas H Davenport and D G Patil ने। ठीक है, ये दो ऐसे लोग हैं जो बेसिकली data science के, अ, स्टार्ट पाइनियर्स में गिने जाते हैं। अगर आप गौर करें यहाँ पे इन्होंने 2006 से ऑनवर्ड पूरा इंडस्ट्री का ट्रेंड बताया था कि data science क्यों टॉप पे आ रही है। एंड then इन्होंने दोबारा से एक और क्वेश्चन पूछा, क्या ये अभी भी सेक्सीएस्ट जॉब है? यानी कि सेक्सीएस्ट का मतलब ये है कि क्या ये मोस्ट अट्रैक्टिव जॉब है अभी भी? And the answer was yes, still it is an attractive job. अब बात यह है कि डेटा साइंटिस्ट उनकी जॉब में Python का जितना इस्तेमाल है उतनी ही डेटा साइंटिस्ट की जॉब और भी अट्रैक्टिव होती जा रही है। ऑफकोर्स डेटा साइंटिस्ट बनने के लिए सिर्फ Python नहीं ज़रूरी, एक्सेल और बाकी दो और भी लैंग्वेजेस हैं, एसक्यूएल जो है वो भी ज़रूरी है, लेकिन Python की लाइब्रेरीज इतनी कमाल बन गई हैं, you can learn whole data science by just learning Python. ठीक है, ऑफकोर्स एक्सेल और बाकी चीज़ें भी चाहिए, um, बेसिक लेवल पे, लेकिन if you learn actively Python तो आपका काम सीधा हो जाएगा। ठीक है, so this was a kind of idea जो मैं आपको देना चाह रहा था कि किस तरीके से जो हमारे पास जो है वो Python चल रहा है। यहाँ तक क्लियर होगी बात जी, Python क्यों ज़रूरी है, क्यों टॉप पे जा रहा है। अब आपने क्या करना है, एक छोटी सी असाइनमेंट यहाँ पे लेते जाएँ। असाइनमेंट ज़रूरी है भाई काम करने के लिए, बहुत छोटी सी असाइनमेंट है। आपने 2020 से ऑनवर्ड 2024 तक का ट्रेंड निकालना है कि Python पॉपुलर अभी भी है कि नहीं। ठीक है, मैंने 20 तक का दिखाया है, आप डिफरेंट रिपोर्ट्स को टेस्ट करें और वहाँ पे Python को चेक कीजिएगा। Right, this is your assignment.